सभी गुरुवरों को प्रणाम, स्वागत है आप सभी का Guruvar Classes में। आज हम चर्चा करने वाले हैं अधिगम के सिद्धांतों की। अधिगम मतलब क्या होता है? सीखना। देखो, अधिगम अलग चीज़ है, शिक्षण अलग चीज़ है। शिक्षण का उद्देश्य हमारा अधिगम कराना होता है, पर पहले हम ये सीख लें कि अधिगम किस किस तरीके से होता है, ठीक है। उसके ऊपर, अधिगम के सिद्धांतों के ऊपर विधियाँ हो जाती हैं जिन्हें हम, जिनसे जैसा हमें शिक्षण कराना है। इसलिए शिक्षण विधियों की चर्चा या शिक्षण सूत्रों की चर्चा हम बाद में करने वाले हैं। पहले हम अधिगम की चर्चा करने वाले हैं या अधिगम के सिद्धांतों की चर्चा करने वाले हैं। तो अधिगम, जैसे मैंने कल चर्चा करी थी, अधिगम का एक मतलब होता है स्मृति। और वही चीज़ तुम्हें अधिगमित हुई है, जो चीज़ तुम्हें याद रही है वही चीज़ तो तुम सीखे हो। अधिगम का अगर शाब्दिक अर्थ लूँ मैं, ठीक है, तो होता है अधिगम का मतलब होता है सीखना। तो अधिगम के सिद्धांत पढ़ेंगे आज। दो तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। मैंने कैटेगरी कर दी है ताकि तुम्हें कंफ्यूजन मिनिमम रहे, ठीक है। कैटेगरी कर दी है, कैटेगरी में भी सिद्धांत सारे साथ ही पढ़ाने की कोशिश करूंगा मैं, एक एक अलग अलग वीडियो नहीं बना रहा हूँ। क्यों? ताकि तुम्हें कंफ्यूजन मिनिमम रहे, ठीक है, और मैं चीज़ों में अंतर हाथों हाथ आपको स्पष्ट करता रहूँ। तो पहला जो है, अगर हम अधिगम के सिद्धांतों की बात करें तो कुछ शब्द हैं जो समझने जरूरी हैं, जैसे उद्दीपन, अनुक्रिया। अभी ऐसे ऐसे शब्द हैं इसमें लोग बार बार कंफ्यूज आ जाते हैं। उद्दीपन का मतलब क्या होता है? उद्दीप, ठीक है, जो दीप चलाने के लिए, दीप जलने के लिए प्रोत्साहित करे, मतलब जो काम करने के लिए प्रोत्साहित करे, जो क्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करे, या स्टिमुलस। स्टिमुलस क्या होता है? स्टिमुलेट करता है तुम्हें कुछ काम करने के लिए, ठीक है। उद्दीपन क्या है? उद्दीपन उस चीज को कहेंगे हम, उद्दीपक कुछ भी हो सकता है जो हमें कुछ काम करने के लिए उत्साहित करे, समझ गए ना अच्छे से। तो उद्दीपन एक समस्या भी हो सकती है क्योंकि वो हमें समाधान करने के लिए उत्साहित करेगी। उद्दीपन कुछ ऐसी चीज भी हो सकती है जो मान लो कोई रिवार्ड भी हो सकता है, वो भी उद्दीपन आ गया। उद्दीपन क्या है? वो चीज जो क्रिया करने के लिए हमें प्रेरित कर, प्रेरित करे, क्रिया प्रेरक हो गया उद्दीपन। अब एक शब्द तो हम इस्तेमाल कर नहीं सकते, इसलिए कॉन्टेक्स्ट समझा सकता हूँ मैं, कॉन्टेक्स्ट समझा रहा हूँ, शब्द के बदले शब्द तो हो ही नहीं सकता। मैंने कई बार चर्चा करी इस बार की। तो उद्दीपन समझ गए आप, मतलब कोई भी वो चीज़ जो क्रिया करने के लिए प्रेरित करेगी, चाहे वो समस्या ही हो, समस्या भी क्रिया करने के लिए प्रेरित करेगी ना, तो उसे हम कहेंगे उद्दीपन। अनुक्रिया क्या कहेंगे, किसे कहेंगे? अब उद्दीपन की वजह से जो क्रिया हुई वो अनुक्रिया हो गई। Got my point? सबसे पहले क्या हुआ, आपको किसी चीज ने काम करने के लिए प्रेरित करा, क्रिया करने के लिए प्रेरित करा, वो हो गया आपका उद्दीपक या उद्दीपन, ठीक है। उसके बाद जो काम हुआ वो हो गया अनुक्रिया या रेस्पॉन्स। स्टिमुलस उद्दीपक, रेस्पॉन्स अनुक्रिया। अब समझो, अब जो है अधिगम के जो सिद्धांत हैं उद्दीपन अनुक्रिया पर आधारित होंगे, तो दो प्रकार से कैटेगराइज कर सकते हैं। उद्दीपन होगा, अनुक्रिया होगी, उनके बीच में संबंध होगा, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत। व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक सारे इन सिद्धांतों को मानते हैं, मतलब जितने भी मनोवैज्ञानिक नीचे लिखे हैं सारे व्यवहारवादी हैं, पहली बात। दूसरी बात, दूसरा होता है उद्दीपन उद्दीपन सिद्धांत। मतलब इसमें क्या होता है, उद्दीपन उद्दीपन होता है, क्रिया करने के लिए कोई चीज प्रोत्साहित कर रही है, प्रोत्साहित कर रही है, ठीक है, और अनुक्रिया से फर्क नहीं पड़ता।
उद्दीपन उद्दीपन सिद्धांत। ऐसा कैसा हो सकता है? मतलब इसमें जो है आप अनुक्रिया करके सीखोगे, सारे सिद्धांतों में देखना आप अनुक्रिया होगी तभी आप सीखोगे। इसमें जो है इसमें अनुक्रिया नहीं होगी और दूसरी तरीके से सीखोगे। कैसे सीखोगे? जैसे सूज से, अचानक से सूज आएगी तो उसमें कोई क्रिया थोड़ी हुई, बैठे बैठे थे अचानक से सूज आ गई, इंस्टिंक्ट आ गया, वो मेंटोस वाली बत्ती जल गई, तो उसमें अनुक्रिया थोड़ी हुई, उद्दीपन उद्दीपन सिद्धांत के अंतर्गत आ गया, सिंपल। अच्छा, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत भी दो प्रकार से कैटेगराइज कर सकते हैं, उद्दीपन अनुक्रिया पुनर्बलन सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया अपुनर्बलन सिद्धांत। अब पुनर्बलन अपुनर्बलन ये क्या है? पुनर्बलन क्या किसे कहते हैं? इंग्लिश में कहते हैं रीइंफोर्समेंट। मतलब आप जब कहते हैं शाबाश, बढ़िया, वाह, उसे हम कहते हैं पुनर्बलन जनरल भाषा में। अब सिद्धांतों की अगर मैं बात करूं तो इसमें कुछ ना कुछ ऐसा होगा जिससे अनुक्रिया के लिए पुनर्बलन मिलेगा। वो कौन सा हो गया? उद्दीपन अनुक्रिया पुनर्बलन सिद्धांत, जैसे थार्नडाइक का, पावलाव का, स्किनर का, हल का, मिलर का, वाटसन का। इसमें क्या होगा? अपुनर्बलन सिद्धांत, इसमें कोई पुनर्बलन की जरूरत नहीं होगी, फिर भी आप उद्दीपन और अनुक्रिया में संबंध बन जाएगा। सीखना क्या है? आप, आपको कोई चीज समस्या है, उसके बाद आपने उसका रेस्पॉन्स दिया, मतलब कोई स्टिमुली है उसका तुमने कोई रेस्पॉन्स दिया, उसके बीच में अगर तुम्हें संबंध बन गया, जैसे मैं अगर कहूँ कि अगर तुम्हें कोई चीज़ सिखानी है, जैसे मैं कहूँ कोई ले लेते हैं समस्या, जैसे जोड़ की समस्या ले लो, मान लो मैं कहूँ कि अगर मैं कहूँ दो और गुणा की लेते हैं, दो और पाँच की गुणा करो, तो तुम बच्चों हमेशा ये करना कि जब भी मैं दो गुणा पाँच आवे, जब भी ये समस्या आवे, जब भी ये उद्दीपन आवे, गुणा का उद्दीपन, तुम उसे उतनी बार जोड़ देना, तुम्हारा रेस्पॉन्स ये होना चाहिए। तो अगर ये चीज़ तुम्हारे इसमें संबंध बन गया कि जब भी गुणा आई तुमने उसे जोड़ा पांच बार, तो तुम सीख गए, अधिगम कर गए, और वो क्या हुआ, उद्दीपन अनुक्रिया संबंध बन गया आपका। अब ये दो प्रकार का है, पुनर्बलन की जरूरत भी पड़ सकती है, पुनर्बलन की जरूरत नहीं भी पड़ सकती, पुनर्बलन है पुनर्बलन। अब जैसे मैं आगे सिद्धांत समझाऊंगा और चीजें विस्तृत रूप से साफ होती चली जाएंगी, ठीक है। तो चर्चा करते हैं उद्दीपन अनुक्रिया पुनर्बलन सिद्धांतों की। तो इसमें सबसे पहले तो थार्नडाइक का बहुत फेमस है, प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत, संबंध बंध का सिद्धांत, एस आर थ्योरी, कई नाम है इसके, ठीक है, अभ्यास का सिद्धांत, अभ्यास का नियम। तो ये जो है एक्चुअली में सबसे पहले कोशिश तो पावलाव ने करी थी इन्होंने, सबसे पहले तो कोशिश पावलाव ने करी थी, पर थार्नडाइक का बहुत फेमस है, तो पहले थार्नडाइक की बात कर लेते हैं, उसके बाद क्रम से बात करते चलेंगे। थार्नडाइक का सिद्धांत, इसे हम कहते हैं संबंध बंध का सिद्धांत। इन्होंने स्टिमुलस और रेस्पॉन्स में संबंध बताया था, ठीक है, कि हर एक जो स्टिमुलस है वो एक विशेष प्रकार की क्रिया करने के लिए प्रेरित करता है, और जब बार बार रिपीट होती है वो क्रिया तो उसमें एक संबंध बन जाता है, यही संबंधवाद है। कैसे बनेगा अभी देखोगे, देखेंगे। इसे हम संयोजनवादी सिद्धांत भी कहते हैं, प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत भी कहते हैं। एक्चुअली में इनका प्रयोग समझते हैं पहले हम। प्रयोग इन्होंने क्या करा, थार्नडाइक जी ने एक बिल्ली एक बक्से में बंद कर दी, ठीक है, बाहर जाने के लिए खटका दबाना पड़ेगा उसे, तब वो बाहर जाएगी। अब सामने रख दिया भोजन, पॉइंट नोट करना, सामने उन्होंने भोजन रख दिया, क्या, मछली। अब समस्या उसे वो अंदर थी तो, तो अंदर ही लेटी रहती, समस्या आई उद्दीपन आने से, मतलब स्टिमुलस आने से, मछली आने से। मछली ने प्रेरित करा कि वो उस बॉक्स से बाहर निकले।
उद्दीपन समझ के क्या हुआ? मछली उद्दीपन हुई। अब उसने अनुक्रियाएं करी, मतलब बहुत सारे काम करे उसने, जो बॉक्स था उसकी डंडियां हटाने की कोशिश करी होंगी, इधर उधर हाथ पाँव चलाए होंगे, अचानक से उसका पाँव खटके पे पड़ गया, तो वो क्या हुआ, बॉक्स खुल गया और उसने जाके मछली खा ली। ठीक है, मछली खा ली तो उसका काम पूरा हो गया, उसे पुनर्बलन मिल गया कि भैया उसका काम पूरा हो गया। दूसरी बार क्या हुआ, उसने दोबारा बंद करा, दोबारा फिर मछली रखी, मछली ने फिर उद्दीपन, मछली फिर उद्दीपन है। अगली अगली बार क्या हुआ, उसने कम क्रियाएं करी और जल्दी बॉक्स खोल दिया। धीरे धीरे करते हुए वो सीख गई और एकदम से उसने लास्ट बार में क्या हुआ कि उन्होंने जैसे ही बॉक्स में बंद करा, उन्होंने एकदम से खटका दबाया, बाहर निकली, मछली खा ली। अब ये होता ही है, पर इन्होंने भैया लिखित रूप में कह दिया, हालांकि तुमने भी देखा हो, औरों ने भी देखा होगा, पर भैया जिसने इस पर शोध करा, चीज़ें तो सब देखते हैं, जिसने विश्लेषण करा, जिसने नियम दे दिया, उसकी बात हो गई। तो भैया थार्नडाइक की बिल्ली थी, किस पे एक्सपेरिमेंट करा, बिल्ली पे, हालांकि चूहों पर भी करा था, पर प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत जो दिया था वो दिया था इन्होंने बिल्ली के ऊपर, अभ्यास का सिद्धांत जो दिया था वो दिया था बिल्ली के ऊपर, तो बिल्ली वाली बात मानी जाएगी। प्रयोग तो औरों पे भी करे हैं, चूहे पे भी करे हैं। तो थार्नडाइक जी की बात कर रहे थे हम, तो इसे हम कहते हैं प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत। तो अब इस, अब समझो इससे क्या सीखे हम। सीखना जो है प्रेरणा पर निर्भर करता है। वो बिल्ली भूखी होगी और प्रेरणा थी उसके सामने मछली, मतलब प्रेरणा का बड़ा योगदान है। दूसरी बात, सीखना क्या है? सीखना है प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक और भावात्मक संगठन। किसी भी परिस्थिति का प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष मतलब सामने, उसके सामने समस्या सामने थी, ध्यान करना। गत्यात्मक मतलब गति संबंधी, मतलब गति करेगा जितना, जितना प्रयास करेगा उतना सीखेगा। भावात्मक, उसके भाव भी जुड़े हुए थे। सीखना क्या है? परिस्थिति का प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक भावात्मक संगठन है। समझ गए? परिस्थिति का जो है प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक भावात्मक संगठन है। इन्होंने कही थी थार्नडाइक जी ने बात, समझ गए? उससे समझ गए होगे आप एग्जाम्पल से। इसके बाद इन्होंने कुछ नियम दिए, इसके ऊपर नियम दिए दो प्रकार के, एक दिए प्रमुख नियम, एक दिए गौण नियम। अब गौण किसे कहते हैं? गौण कहते हैं सेकेंडरी, जैसे अ, मतलब दुर्भावना मत मानना, मतलब कोई गलत तरीके से नहीं बताना चाह रहे। जैसे गोत्र होते हैं, गोत्र में क्या होते हैं? गौण गोत्र होते हैं। गौण गोत्र किसे कहते हैं? जो सेकेंडरी होते हैं, मतलब ऐसा माना जाता है कि वो भगवान के बाद दूसरे हैं, सेकेंडरी, तो इसलिए उन्हें गौण कहते हैं। गौण का मतलब क्या होता है? सेकेंडरी, मतलब दूसरे। तो गौण नियम दिए थे जो प्रमुख नहीं थे, सेकेंडरी थे, और कुछ प्रमुख नियम दिए थे, तीन प्रमुख पांच गौण, इतने नियम दिए थे। प्रमुख नियम क्या कहते? ये कहते थे कि तत्परता का नियम, मतलब कब अधिगम बेस्ट होगा? जब आप तत्पर होंगे उस चीज के लिए, तत्परता का नियम। दूसरा अभ्यास का नियम, जितना ज़्यादा अभ्यास करोगे उतना ज़्यादा आप सीखोगे, अभ्यास का नियम। अभ्यास के नियम के भी दो नियम हैं, उपयोग का नियम, अनुपयोग का नियम। मतलब जिस चीज़ का आप उपयोग करते रहोगे, जिससे जिसे अपनी प्रैक्टिस में बनाए रखोगे, वो आपको याद रहेगा। अनुपयोग का नियम मतलब प्रैक्टिस में नहीं बनाओगे, प्रैक्टिस से बाहर चले जाओगे तो भूल जाओगे, अनुपयोग का नियम। उसके बाद प्रभाव का नियम, अगर आपको प्रभाव मतलब परिणाम का नियम भी कहते हैं इसे, अगर परिणाम मिल गया और आपके पक्ष में आया तो आप उसे ज़्यादा याद रखोगे, ठीक है, पुनर्बलन मिलेगा उससे। तो तीन प्रमुख नियम, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, किसने दी ये भी याद कर लेना, थार्नडाइक ने। उसके बाद गौण नियम, गौण नियम किसे कहते हैं, कितने थे? पहली बात था मनोवृत्ति का नियम, मतलब आप अधिगम तब सबसे अच्छा करेंगे जब आपकी मनोवृत्ति हो। मनोवृत्ति मतलब मन की वृत्ति हो, मतलब आपका खुद का मन होना चाहिए वो चीज़ सीखने का। दूसरी बात बहु अनुक्रिया का नियम, जब आप समस्या का समाधान करने की कोशिश करेंगे तो बहुत सारी अनुक्रियाएं करेंगे, जितनी ज़्यादा अनुक्रियाएं करेंगे उतनी जल्दी सीखेंगे, ठीक है। जैसे बिल्ली ने बहुत सारी अनुक्रियाएं करी थी निकलने के लिए बाहर। आंशिक क्रिया का नियम ये क्या कहता है, ये क्या ये कहता है कि भाई देखो समस्याएं जो होती हैं ऐसा नहीं होता पूरी समस्या पर आपका ध्यान एक बार में ही जा रहा है। जैसा आपका यूपी टेट क्लियर करना है तो ऐसा नहीं है पूरा यूपी टेट पर ध्यान एक बार ही जा रहा है। हो क्या रहा है कि यूपी टेट भी पांच हिस्सों में बटा हुआ है, पांच सब्जेक्ट में। अब सीडीपी में, सीडीपी में भी ऐसा नहीं है पूरा एक बार में ही जा रहा है। अब अधिगम का सिद्धांत पर आपका ध्यान बटा हुआ है। तो सीखने का सबसे बढ़िया तरीका भी यही है कि आप क्या करें, चीज़ों को आंशिक क्रियाओं में तोड़ दें, छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ दें, उसके बाद आप वो सीखें। तो आंशिक क्रिया का नियम ये कहता है कि चीज़ों को ना खंडों में विभक्त कर दो, उसके बाद सिखाओ। अनुरूपता का नियम ये क्या कहता है, अब अगर आपने कोई चीज़ सीख ली है और उसके अनुरूप ही दूसरी समस्या आती है तो आप उसे पहली वाली की सहायता से सोल्व कर लेंगे। ऐसे ही इसलिए होता है जब आपको कोई भी सिद्धांत सिखाया जाता है गणित में तो आपको उस जैसे अनुरूप सवाल करने को दिए जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आता है संबंधित परिवर्तन का नियम। उसके बाद कोई नया अगर तुम्हें चीज़ सिखानी है तो उसमें हल्का फुल्का परिवर्तन हो और उसके बाद दूसरी चीज़ सिखा दो तो वो चीज़ जल्दी सीखोगे। उसे क्या कहते हैं, संबंधित परिवर्तन का नियम। मतलब आप थोड़ा सा परिवर्तन कर दें, उसके बाद नया कॉन्सेप्ट सिखा दें, मतलब नया कॉन्सेप्ट जो हो पुराने से रिलेट करके सिखाएं तो ज़्यादा अच्छा सीखेगा। इसलिए मैं इस तरीके से चल रहा हूँ, जो चीज़ें पहले आनी है वो चीज़ें पहले पढ़ा रहा हूँ। इसमें कोई ऐसी चीज़ तो नहीं पढ़ा रहा है जो मैंने अब तक ना पढ़ाई हो, नई चीज़ सिखाए जा रहा हूँ। जो चीज़ें बाद में जिन मतलब सिद्धांतों का प्रयोग करके जो चीज़ें सिखाने वाली हैं वो बाद में सिखाऊंगा। इसलिए तो मनोवृत्ति का नियम समझ गए, आपके मन की वृत्ति होनी चाहिए। बहु अनुक्रिया का नियम समझ गए, जितनी अनुक्रिया करोगे उतनी जल्दी सीखोगे। आंशिक क्रिया का नियम खंडों में विभक्त करके, अनुरूपता अनुरूपता से सिखाओ, और संबंधित परिवर्तन का नियम। अब इसे आप शिक्षा में कैसे प्रयोग कर सकते हैं, ऐसे ही प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहला क्या, उपयोगी ज्ञान दो। क्यों? अगर बच्चे के लिए उपयोगी होगा तो उसकी मनोवृत्ति बनेगी। मैं जो, मैंने जो कोशिश करी थी जब मैंने पढ़ाना शुरू करा था तो मैंने मनोविज्ञान का महत्व बताया था और इस तरीके से बताया था कि भाई तुम्हें लगा कि हाँ भाई ज़रूरी है, ऐसा बताया गया। देखो सबसे बढ़िया तरीका क्या है पढ़ाने का कि आप उसे अपने व्यवहार में कर लो स्थापित। तो मैं यही करने की कोशिश करता हूँ, मेरा जो पढ़ाने का तरीका है इस तरीके का ही है कि भाई मैंने पहले सब्जेक्ट की परिचय, सब्जेक्ट की चर्चा कर दी, उससे क्या होगा तुम्हें लगेगा हाँ भाई चीज़ ज़रूरी है और बिल्कुल जायज़ है। यही तो मैं करता हूँ, चाहे मैं पर्यावरण अध्ययन पढ़ा रहा हूँ, चाहे सीडीपी पढ़ा रहा हूँ, चाहे आगे और पढ़ाऊँगा तो उनकी भी चर्चा कर लूँगा। ऐसा क्यों करता हूँ मैं? ताकि तुम्हारा इंटरेस्ट क्रिएट हो सके, ठीक है, तुम्हें लगे हाँ भाई चीज़ उपयोगी है, मेरे जीवन में भी उपयोग होने वाली है।
तो उससे तो तुम तुम्हारी जो है मनोवृत्ति बन जाती है। तो शिक्षा में भी इस तरीके से आप कर सकते हैं, आप भी करना इस चीज़ को। दूसरा, अभिवृत्ति, अगर बालक की अभिवृत्ति वैसी है पढ़ने की तो बालक अच्छा सीखेगा। अधिगम की अभी अगर अभिवृत्ति है, वो चाह ही रहा है तो। तीसरा, चुनाव का नियम। अब ये जो नियम है चुनाव का नियम, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। चुनाव का नियम क्या कहता है? ये कहता है कि भाई तुम्हें पता है कि क्या चीज़ें आसान है, क्या चीज़ें मुश्किल, क्योंकि तुम टीचर हो, तो तुम इस तरीके से चुनाव करो कि जो चीज़ें सबके लिए आसान हो। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो कुछ लोग, कुछ लोगों के लिए आसान होती है, कुछ के लिए कठिन। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं किसी भी सब्जेक्ट में जो सबके लिए आसान होती हैं। तो पहले वो चीज़ पढ़ाओ जो सबके लिए आसान हो, उसके बाद कठोरता की ओर चलते रहो। तो चुनाव का नियम कहता है। उद्देश्य स्पष्टता, अगर बच्चों को उद्देश्य की स्पष्टता बता दोगे कि आज हम ये पढ़ेंगे, ठीक है, और तुम्हें इससे ये फायदा होगा, थार्नडाइक के से, पावलोव से, स्किनर से, आज जो मैं पढ़ाऊंगा ना वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि तीन चार पाँच नंबर का प्रश्न इससे डायरेक्ट आता है, इसलिए ध्यान से सुनना। तो अगर तुमने उद्देश्य स्पष्ट करा दिए तो बालक और अच्छे से सीखेगा। प्रेरकों का उपयोग करोगे तो बालक अच्छे से सीखेगा। ये इसके शिक्षा में उपयोग हो गए। अच्छा, अब इसकी कमी क्या थी? सबसे पहली कमी तो ये थी, इनने सूझ को ही खत्म कर दिया। कई बार चीज़ें ऐसी होती हैं जो सूझ से होती हैं। सूझ क्या है? किसी भी समस्या का आकस्मिक समाधान जो आता है उसे हम सूझ कहते हैं। मतलब कभी-कभी ऐसा होता है ना अचानक से, जैसे, खैर मैं इसकी सूझ के सिद्धांत में ज़्यादा विस्तृत चर्चा करूंगा, हल्की सी चर्चा कर ले रहा हूँ। जैसे तुम कोई काम कर रहे हो, कोई समस्या आ रही है, अब वो सोल्व नहीं हो रही, तो तुमने क्या करा, उस समस्या को छोड़ दिया। उसके बाद तुम नहाने चले गए, नहाते नहाते तुम्हारे अचानक दिमाग में आई, ओ भाई ऐसा सोल्व हो जाएगी। वो क्या है? वो सूझ है। आकस्मिक अगर समाधान आपके दिमाग में आया है तो वो क्या है? वो सूझ है। समझ गए आप? उसके बाद सूझ, सूझ का इन्होंने सूझ का प्रयोग नहीं करा तो गलत है। दूसरी बात, पशुओं पर प्रयोग करा। अब क्या जरूरी है, पशु ऐसे सीखता है तो मानव भी ऐसे सीखता हो, मानव में तो सूझ भी होती है, ठीक है। अधिक समय लगता है भैया, अगर प्रयास पे त्रुटि का सिद्धांत लगाओगे तो बहुत समय लगेगा। अगर मैं कहूँ भाई खुद प्रयास करके त्रुटि करके सीखो तो बहुत समय लगेगा। इसलिए मैं अपने जो अनुभव है वो तुम्हें देता रहता हूँ ताकि तुम्हें मिनिमम टाइम लगे। मानव भी इस वजह से आगे बढ़ पाया। क्यों आगे बढ़ पाया? क्योंकि जो मानव है वो दूसरों के अनुभव से सीखता आया है, ठीक है। एक तो कम्युनिकेशन होता आया है, दूसरी बात दूसरों के अनुभव से सीखता आया, अपने अनुभव क्रिएट नहीं करता है, तो इस वजह से थोड़ा कम टाइम लगा है उन चीज़ों को सीखने में। अच्छा, ये तो बात हो गई आपकी थार्नडाइक के नियम की। अगर मैं बात करूं पावलोव के नियम की, दूसरा है आपका पावलोव का नियम। पावलोव का नियम क्या कहता है? देखो पावलोव, अब, अब क्रम से पढ़ाऊंगा मैं, पावलोव पढ़ाऊंगा, फिर स्किनर, फिर हल, फिर मिलर, फिर वाटसन, ठीक है। मिलर का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये मिलर व्यवहारवादी थे और आ, इसी तरीके से उद्दीपन, अनुक्रिया, पुनर्बलन सिद्धांतों की बात करते थे। तो पावलोव का सिद्धांत क्या है? देखो पावलोव का है संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, Classical Conditioning का। इनका बड़ा महत्वपूर्ण है, बड़ा अच्छा सिद्धांत है। क्यों अच्छा सिद्धांत है? भाई इन्होंने बात करी थी कि हम प्रेरकों का प्रयोग क्यों करते हैं, ठीक है, बड़ा अच्छे समझ में आएगा, कृत्रिम प्रेरकों का, ठीक है। आप इसका आपके साथ यूज हो चुका है ये सिद्धांत। ये क्या कहता है, पहले तो समझो Classical Conditioning. इन्होंने क्या करा, एक कंडीशनिंग कर दी, किसमें, एक पहले इनका प्रयोग समझते हैं उसके बाद मैं बताता हूँ। प्रयोग में इन्होंने क्या करा, इनका एक कुत्ता था, ये रूसी मनोवैज्ञानिक थे, पावलोव जो थे रूसी मनोवैज्ञानिक थे, तो रूसी कुत्ता होगा, रूस में ठंड बहुत पड़ती है, एक बात बता दूं मैं तुम्हें। तो कुत्ता था इनका, खैर तो कुत्ता था पॉवलाव जी का, इन्होंने उस कुत्ते को बांधा एक जगह, उसके बाद क्या करा, भोजन जैसे उसके आगे लेकर आए तो उसकी लार टपकने लगी, उन्होंने वो लार इकट्ठी करी। उसके बाद उन्होंने क्या करा, अगली बार जब भी भोजन लाए एक घंटी बजा दी, भोजन देने से पहले, पहले घंटी बजाई फिर भोजन दिया, फिर घंटी बजाई फिर भोजन दिया, फिर घंटी बजाई फिर भोजन दिया। अब उससे क्या हुआ, घंटी की आवाज़ में और उस, उसके भोजन में कुछ संबंध बन गया उसके दिमाग में। तो अगली बार क्या करा उन्होंने, घंटी बजाई और भोजन नहीं दिया, तब भी कुत्ते की लार टपक गई। क्यों? क्योंकि एक कंडीशनिंग हो गई, एक संबंध बन गया किसमें, घंटी में और उसकी कुत्ते की लार में। बनना किसमें चाहिए था, भोजन में कुत्ते की लार में। बन किसमें गया, घंटी में और कुत्ते की लार में। ऐसा क्यों हुआ? कुत्ते की लार जो थी वो स्वाभाविक प्रतिक्रिया थी भोजन के प्रति, घंटी जो था वो कृत्रिम उद्दीपन था। एक्चुअली में उद्दीपन क्या है, समस्या क्या है, या जो चीज़ काम करने के लिए प्रेरित कर रही है लार निकालने के लिए मुंह से, वो है भोजन। पर इन्होंने क्या करा, घंटी से जोड़ दिया। घंटी क्या है, कृत्रिम उद्दीपन था थोड़ी, इन्होंने लगा दिया बीच में। भोजन क्या था, स्वाभाविक उद्दीपन था, भोजन तो स्वाभाविक उद्दीपन था। अच्छा, अब इससे हुआ क्या, हुआ ये कि कुत्ते की लार में और घंटी में संबंध बन गया। अब ये बड़े मजे की बात हुई। कैसा मजे की बात हुई, इसे हम कहते हैं संबंध प्रतिक्रिया, Classical Conditioning. इसे आप जीवन में कैसे उपयोग कर सकते हैं अपने, मतलब जैसे आप बालक से कहो कि बाल को अगर तुम मतलब अच्छा होमवर्क करके लाओगे या सुलेख में लिखोगे, अच्छा लिखोगे तो मैं तुम्हें गुड़ दूंगा, ठीक है। तो गुड़ क्या है, कृत्रिम उत्प्रेरक है। गुड़ लगाना शुरू करा आपने, उसके बाद उसका क्या होगा, लेख अच्छा हो जाएगा। उसके बाद इन केस आपने गुड़ हटा भी दिया तो उसका सुलेख तो अच्छा रहेगा ही, समझ गई आप। वो अच्छा लिखने की उसमें आदत अगर बन गई तो अच्छा लिखने की आदत बन जाएगी। तो इससे आप क्या क्या कर सकते हैं, पॉवलाव का जो सिद्धांत है इससे आप क्या कर सकते हैं, बच्चों में अच्छा आचरण उत्पन्न कर सकते हैं, अनुशासन की भावना उत्पन्न कर सकते हैं, अनुकूल कार्य करा सकते हैं कोई भी। सुलेख और अक्षर विन्यास में सबसे ज्यादा प्रयोग होता है कृत्रिम उद्दीपन लगाए के। कृत्रिम उद्दीपन लगाया आपने कोई, ठीक है, उसके बाद जैसा आपने कह दिया कि भाई बच्चों मैं गुड़ दूंगा, उसके बाद आपने काम करवा लिया। तो ये तो हो गया पॉवलाव का संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, ठीक है। इसके बाद आता है स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत। देखो अगर तुम्हें चीज़ें एक सी लगे ना तो आप बाद में सारी क्लियर हो जाएंगी जब मैं एक बार में चर्चा करूंगा इसकी, तो इसलिए बने रहना पूरा। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत ये क्या कहता है, देखो स्किनर जी ने बताई थी क्रिया दो प्रकार की, एक बताई थी क्रिया प्रसूत, एक बताया था उद्दीपन प्रसूत। मतलब क्रिया आप दो दो वजह से करते हैं, एक तो क्रिया करने के लिए क्रिया करते हैं, एक उद्दीपन की वजह से क्रिया करते हैं। जब कोई समस्या आ जाए एक तो तब आप क्रिया करते हैं, समस्या आ जाए कोई चीज़ प्रेरित करे क्रिया करवाए तुमसे, एक क्रिया करने के लिए क्रिया करते हैं। तो स्किनर जी क्या कहते थे कि हर बार समस्या मत रखो, उसे कुछ काम खुद करन दो, ठीक है, हर बार उद्दीपन मत दो, उसे कुछ काम खुद करन दो, और जैसे वो कुछ काम करे, थोड़ा सा थोड़ा सा कुछ काम करे, उसके बाद उसे आंशिक पुनर्बलन दे दो, किसी चीज़ से, उद्दीपन से दे दो, ठीक, किसी उद्दीपन से दे दो, आंशिक पुनर्बलन दे दो, मतलब कोई समस्या रख दो उसके सामने, मतलब कुछ भी करो आप बीच में उसके आंशिक जो है उत्प्रेरक आंशिक पुनर्बलन दे दो उसे, उससे क्या होगा, क्रिया की गति बढ़ जाएगी। अब कैसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इन्होंने क्या करा, चूहा था, कमरे में, मतलब एक बॉक्स में चूहा था और एक छड़ थी। अब चूहा चल रहा था और चूहे की जैसे छड़ छड़ दबी, ठीक है, तो खट की आवाज़ हुई, खट की आवाज़ हुई तो उससे चूहे को जो है आंशिक पुनर्बलन मिला और चूहे को भोजन दे दिया। चूहा फिर चला, खट की आवाज़ नहीं हुई तो भोजन नहीं मिला, जब खट की आवाज़ हुई तभी भोजन मिला। तो हुआ क्या था, चूहा तो अपने आप ही काम कर रहा था क्रिया प्रसूत, पर छड़ दबाने से जब ध्वनि हुई तो भोजन मिल गया। अब भोजन मिलने से कुत्ते को पुनर्बलन मिलेगा, पर इन्होंने छड़ दबाने से जो ध्वनि की आवाज़ हो रही है ना, वो भी इन्होंने कृत्रिम उत्प्रेरक डाल दिया, उससे भी उसे पुनर्बलन मिलने लगा। मतलब इसे हम प्रयोग करते हैं, हम भी प्रयोग करने की कोशिश करते हैं इसे अपने यहाँ Guruvar Classes डॉट कॉम में। होता क्या है, जब आप कुछ चीज़ कर रहे होते हैं उसके बाद आपको बीच में एक टेस्ट दे दिया जाए कि भाई अगर ये टेस्ट है, अब उस टेस्ट से क्या होगा, आपको उत्प्रेरक मिलेगा, थोड़ा सा आंशिक उत्प्रेरक मिलेगा। अगर टेस्ट में अच्छे नंबर आए तब भी उत्प्रेरक मिलेगा और कम नंबर आए तब भी उत्प्रेरक मिलेगा। अगर जैसे बीच में टेस्ट टेस्ट दे दिया आपने, हर सप्ताह आप वीकली टेस्ट ले रहे हैं, तो अगर उसके अच्छे नंबर आए तो भी उत्प्रेरक उत्प्रेरित होगा और अच्छे नंबर अच्छी कोशिश करेगा, कम नंबर आए तब भी उत्प्रेरित होगा। उसके बाद आपने फिर दोबारा एक वीक पढ़ाई करी, फिर भी फिर दोबारा उत्प्रेरक दे दिया। इसे हम कहते हैं रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन, मतलब एक रेख में रेखा में चल रही है अभिक्रमित अनुदेशन। इसमें क्या होगा, अगर आपके अच्छे नंबर नहीं आए तो आप दोबारा जाकर उस यूनिट को पढ़ लेंगे। तो रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन प्रणाली जो है, इसकी शुरुआत किसने करी या किसकी है ये देन, यह है स्किनर की देन, बी एफ स्किनर का सिद्धांत है, स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत। अच्छा, अब आप क्या होगे, इसमें भाई आप घंटी बजा रहे हो, इसमें भी कृत्रिम उद्दीपन का प्रयोग कर रहे हो, इसमें भी कृत्रिम उत्प्रेरक का प्रयोग कर रहे हो, दोनों में अंतर क्या है? पहली बात तो अंतर ये है कि इसमें जो क्रिया हो रही है वो क्रिया की वजह से क्रिया हो रही है, क्रिया प्रसूत, ठीक है, क्रिया क्रिया की वजह से हो रही है। दूसरी बात, क्रिया हो रही है इसमें, देखो चूहा जो है चल रहा है, क्रिया कर रहा है। इसमें जो है संबद्ध प्रतिक्रिया में, इसमें कुत्ता जो है बंधा हुआ था, मैंने इसकी चर्चा करी थी ना कि कुत्ता बंधा हुआ था, तो अंतर समझ गए दोनों में। अच्छा, इसमें जो है उद्दीपन जो है, उत्प्रेरक जो है वो क्रिया के बीच में दिया जा रहा है, ध्वनि। एक्चुअल में उद्दीपन क्या है, भोजन है, भोजन तो बाद में मिला है ना उसे, पर पहले क्या करा है आपने, ध्वनि दी है, ध्वनि बजाई है, कृत्रिम उत्प्रेरक दिया है, तो इसमें क्रिया के बीच में दिया है। एक ये चीज याद रखने वाली है। अच्छा, इसका कैसे प्रयोग कर सकते हो आप, वांछित व्यवहार बनाने में, जटिल व्यवहार जिसके हों उसके सही करने में, मानसिक रोगियों को उपचार करने में। अच्छा, इसमें क्या होता है, क्रिया होती है, सीधी सी क्रिया होती है, क्रिया के लिए क्रिया होती है। उसके बाद क्या होता है, उसे उद्दीपन मिलता है जिससे उसे बल मिलता है और उसकी क्रिया शक्ति में जो है वृद्धि होती है। जैसी खट की आवाज़ होती है उसकी क्रिया शक्ति में वृद्धि होती है, उसे पुनर्बल मिलता है। तो ये हो गया स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत, संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत पावलोव का, और थार्नडाइक का प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत। ये तीन सिद्धांत आते हैं आपके उद्दीपन अनुक्रिया पुनर्बलन सिद्धांत के अंतर्गत। तो इन सब में ना पुनर्बलन मिल गया है, चाहे इसमें आंशिक मिल गया है, चाहे इसमें कृत्रिम मिल गया है, पर इसमें ये भी कृत्रिम ही है वैसे, पर पुनर्बलन मिल गया है, ठीक है।
तो ये थार्नडाइक का सिद्धांत अच्छे से समझ गए, पॉवलाव का सिद्धांत अच्छे से समझ गए, स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत अच्छे से समझ गए। एक्चुअल में चीज़ें बस यूपी टेट की अगर दृष्टि से मैं बात करूँ तो चीज़ें ये ज़्यादा याद रखने वाली हैं कि क्रिया प्रसूत सिद्धांत किसने दिया, स्किनर ने दिया था, ठीक है। और बाकी आर एस जैसी चीज़ों में ज़्यादा मत फंसो, डरना नहीं है इससे। आर क्या है, रेस्पॉन्स, अनुक्रिया, एस क्या है, उद्दीपन या स्टिमुलस। तो ऐसा आ सकता है कि भैया आर एस बॉन्ड किसने दिया, तो आर एस बॉन्ड दिया था स्किनर ने। कैसे दिया था, इसमें पहले क्या होएगा, रेस्पॉन्स होएगा, उसके बाद स्टिमुलस होएगा, मतलब पहले क्रिया होएगी, ठीक है, उसके बाद उद्दीपन मिलेगा। पहले चूहा चल रहा था, उसके बाद छड़ दबी और ध्वनि, छड़ दबी तो ध्वनि की आवाज़ हुई, छड़ तो चूहे ने ऐसे ही दबाई थी, उसके बाद ध्वनि की आवाज़ हुई। वो दूसरी बात है, बाद में ध्वनि की आवाज़ हुई, पर ऐसा तो नहीं था कि चूहे ने पहले ही एक अनुक्रिया कर रहा था, पहले ही उसे भोजन दिखा दिया गया था, ऐसा नहीं था। तो ये जो है ये है एस आर बॉन्ड, थार्नडाइक का एस आर बॉन्ड है, और स्किनर का क्या है, आर एस बॉन्ड है, पावलाव का भी एस आर बॉन्ड ही है, ठीक है, एस आर बॉन्ड है पर इसमें बीच में वो डाल दिया था। तो थार्नडाइक में और स्किनर में अंतर समझो आप, वो एस आर बॉन्ड है, ये आर एस बॉन्ड है, इसमें क्रिया पहले हो रही है। अच्छा, हल का सिद्धांत, हल के सिद्धांत की अगर मैं चर्चा करूं तो हल क्या है, हल ने क्या दिया था, हल ने दिया था पुनर्बलन का सिद्धांत, ठीक है, इनका बड़ा मजे का सिद्धांत है। और देखो हम कितना ही पढ़ा लें, हमें पता है कि दंड की आवश्यकता होती है, इसलिए हम हल का सिद्धांत भी पढ़ाते हैं। हल ने क्या कही थी, हल का एक्सपेरिमेंट समझो, सबके एक्सपेरिमेंट समझ लो पहले। हल ने क्या कही थी कि भैया एक चूहा लिया उन्होंने, ठीक है, एक बॉक्स लिया और उस बॉक्स के दो हिस्से कर दिए और बीच में एक हल्का सा मतलब जगह छोड़ दी ताकि चूहा इधर से इधर उधर से इधर जा सके। लकड़ी का एक गत्ता लिया बीच में और उसमें हल्का सा होल छोड़ दिया, ठीक है, ताकि चूहा इधर से इधर इधर से इधर जा सके। अब दो हिस्से हो गए बॉक्स के, एक हिस्से में क्या करा उन्होंने, करंट लगाया तो चूहा एकदम से तिलमिलाया, उधर से कूद के एकदम इधर, फिर उन्होंने इधर लगाया तो एकदम से तिलमिलाया, इधर उधर घूमा, उसके बाद कूद के इधर से इधर। तो इन्होंने क्या कही कि देखो भाई तुम्हारी बिल्ली कितनी देर में सीख रही है, ठीक है, और मेरा चूहा एकदम सीख गया, कैसे, क्योंकि मैंने करंट मारा था। तो अगर कोई मनोवैज्ञानिक पूरे अपने जितने में भी हम पढ़ने वाले मनोविज्ञान सबसे ज़्यादा अगर दंड की बात करता है तो केवल एक मनोवैज्ञानिक है जिसका नाम है सी एल हल। सी एल हल जो है वो नकारात्मक पुनर्बलन की बात करते हैं। पुनर्बलन सिद्धांत किसने दिया, हल ने दिया था। क्या सिद्धांत दिया था मैंने बता ही दिया कि नकारात्मक पुनर्बलन से ज़्यादा जल्दी आप सीखते हैं, इसलिए बच्चों को डांट डपट के पिटाई करके सिखाओ, ठीक है। <laughs> खैर इसे हम यूज नहीं करते हैं, पर मैं मैंने बता दिया हल्का सिद्धांत पुनर्बलन सिद्धांत आ सकता है किसने दिया था। बाकी मिलर ने भी ऐसा ही सिद्धांत दिया था, वाटसन ने सिद्धांत जो दिया था वो थोड़ा सा स्पेशल हो जाता है। वाटसन का सिद्धांत स्पेशल क्यों हो जाता है, वाटसन ने एक अल्बर्ट बच्चा था ग्यारह साल का, उस पर प्रयोग करा था। आप देखोगे ना तो देखो थार्नडाइक का प्रयोग काय पे है, बिल्ली पे, पावलाव का काय पे है, रूसी कुत्ते पे, स्किनर का काय का काय पे है, चूहे पे, हल्का काय पे है, चूहे पे, मिलर का तो खैर इंपॉर्टेंट नहीं है, मिलर का छोड़ो, ये लिख दिया था मैंने, व्यवहारवादी है और ये भी इसी सिद्धांत को मानते थे। वाटसन, वाटसन ने जो प्रयोग करा था ये एकमात्र ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने मानव पर प्रयोग किया, तो इस हिसाब से इनका इंपॉर्टेंट हो जाता है। केवल एकमात्र वाटसन, उसके अलावा सबने उन लोगों पे उस पर प्रयोग किया था, जन जीव जंतुओं पे ही।
तो जैसे इनकी सबकी कमियां हैं, ये इसकी कमी नहीं है। वाटसन ने क्या बोला था, वाटसन ने क्या करा, एक अल्बर्ट था बच्चा ग्यारह साल का, ठीक है, कहानियाँ ही हैं, सिद्धांतों में कुछ नहीं है, कहानियाँ ही हैं, उनका थोड़ा थोड़ा समझना है। अल्बर्ट ने क्या बोला था, ओ सॉरी वाटसन ने क्या बोला था, एक तुम्हें पता ही है वाटसन व्यवहारवादी थे, वाटसन ने तो शुरू करा था जो व्यवहारवाद है, ये सारे व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं, स्किनर, पावलाव, थार्नडाइक सब। तो वाटसन ने क्या करा, एक अल्बर्ट था ग्यारह साल का बच्चा, अब उन्होंने क्या करा, लोहे पे हथौड़े से आवाज़ करी, तो बहुत तेज आवाज़ होती ना, तो बच्चा जो है डर गया। उन्होंने क्या करा, अब जैसे ही लोहे पे आवाज़ वो मारने वाले थे, उन्होंने उसे एक सफ़ेद खरगोश दिखाया, प्यारा सा खरगोश होता है यार, सफ़ेद खरगोश कितना प्यारा लगेगा, ठीक है। उसके बाद टन की आवाज़ करी और फिर खरगोश हटा लिया। जब भी खरगोश दिखाया बहुत तेज आवाज़ करी, तो बच्चा क्या हुआ, अगली बार जैसे वो खरगोश ले गए, बच्चा डरने लगा पहले ही। क्यों? क्योंकि भाई संबंध बन गया था, किसमें, स्टिमुलस और रेस्पॉन्स में। तो ये जो दिया था, ये दिया था वाटसन जी ने, किस पे प्रयोग करा था, खरगोश पे प्रयोग करा था और अल्बर्ट पे प्रयोग करा था, सफ़ेद खरगोश दिखाया था। तो ये बस इस वजह से महत्वपूर्ण है, बाकी महत्वपूर्ण ये भी नहीं है। बाकी अपुनर्बलन सिद्धांत, गुथरी और गेट्स, अब भैया हुआ क्या, इन सबने एक्सपेरिमेंट करके दे रहे हैं, सारे के सारे एक्सपेरिमेंट करके दे रहे हैं ना, जिसका जैसा एक्सपेरिमेंट हो गया। गुथरी ने क्या करा, उन्होंने भी एक बिल्ली बंद करी, सब एक्सपेरिमेंट करते हैं भाई, तो गुथरी ने भी एक्सपेरिमेंट करा, इन्होंने बिल्ली को बक्से में बंद करा और बिल्ली बाहर आ गई पहली बार में ही, दोबारा फिर बंद करा फिर बाहर आ गई। तो इन्होंने क्या कही, इन्होंने कही कोई पुनर्बलन की जरूरत नहीं है, अगर सीखना होगा तो वो अपने आप ही सीख जाएगा, ठीक है। अब भैया जिसका जैसा एक्सपेरिमेंट हो गया, तो भैया अपुनर्बलन सिद्धांत आ गया गुथरी का, ना उन्होंने मछली रखी ना कुछ, सीधे से उन्होंने बिल्ली बंद करी, बिल्ली बाहर आ गई, उसे याद हो गया पहली बार में ही कि कैसे बाहर निकलना है, वो हर बार वैसे ही बाहर आती चली गई, ठीक है, बेचारों के साथ पता नहीं सही हुआ है गलत, पर इन्होंने अपना सिद्धांत दे दिया। तो अपुनर्बलन सिद्धांत आता है, गेट्स का सिद्धांत भी अपुनर्बलन सिद्धांत में ही आता है, उद्दीपन अनुक्रिया अपुनर्बलन सिद्धांत में। तो ये तो हो गए सारे व्यवहारवादी सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत यानी व्यवहारवादी सिद्धांत, थार्नडाइक का समझ गए, पावलाव, स्किनर, हल, ठीक है, मिलर का इंपोर्टेंट है नहीं, वाटसन का समझ गए आप, क्रिया प्रसूत भी अच्छे से समझ गए, किसे कहते हैं क्रिया प्रसूत, ये भी बता दिया मैंने, जब क्रिया की वजह से क्रिया होती है, ठीक है। संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, जब Conditioning लगा दी कृत्रिम उद्दीपन की, इसमें क्या करा था, इसमें बीच में उद्दीपन, बीच में आपने दिया था उत्प्रेरक, इसमें सब में बाद में ही दिया गया है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी उद्दीपन उद्दीपन सिद्धांत या संज्ञानात्मक सिद्धांत है, इनकी चर्चा करेंगे, बहुत मस्त चर्चा है इसकी भी। कोहलर का सिद्धांत आता है, कोफका का, वर्दीमर, कोहलर का सूच का सिद्धांत आपको पता ही होगा, वर्दीमर ने भी बड़ा अच्छा दिया था, पियाजे का तो आपको मैंने पढ़ाई दिया है, ब्रूनर का सिद्धांत इसमें आता है, टोलमैन का साइन गेस्टाल्ट वाली सिद्धांत इसमें ही आता है, बंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत इसमें ही आता है, कर्ट लेविन का क्षेत्र सिद्धांत इसमें ही आता है। हालांकि यूपी टेट की दृष्टि से अगर मैं बात करूं तो बस ये याद रखना जरूरी है, कोहलर का तो अच्छे से पढ़ना जरूरी है कि टोलमैन का साइंस सिद्धांत है, बंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत है, कर्ट लेविन का क्षेत्र सिद्धांत है, और ब्रूनर का सामाजिक, ब्रूनर का जो सिद्धांत है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बाकी कोहलर का इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसकी चर्चा हम अगली वीडियो में कर लेंगे, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं तो पढ़ा दूंगा लगातार, पर आपके हिसाब से लंबी वीडियो हो जाएगी। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।